और जब ये इधर ट्रांसफर हो जाएगा तो ये बॉंड इधर आ जाएगा तो मतलब इस पे positive इस पे negative ठीक है लेकिन ये condition नहीं possible है ये condition भी नहीं possible है और ये भी possible नहीं है मतलब ये answer होगा जा अजय परताप ने भी वही answer दिया है ठीक है कौन-कौन लाइन पर आ चुका है चलो ठीक सावाश दिली पांडे कारतिके नेहा प्रीती सब लोग आ चुके हैं very good question बहुत अच्छा है बहुत important है माया ने second भी बता दिया है प्लस आई effect जो है वो प्लस आई effect कहां पर जा रहा है तो मुझे पता है प्लस आई effect कौन शो करता है प्लस आई effect शो करता है हाँ प्लस आई effect शो करता है CH3 यह electron pushing group होता है और यही present करता है D option आगया आपका चलिए ऐसी जबाब दीजिए बड़ा अच्छी बात है कारतिके जबाब दो अजये प्रताप पनीश जी रन्राधा और गोपाल वेरी गुड नाइस गुड इबनिंग दिले पाढ़ने जी बेरी NO2 जो है electron अपनी तरफ खीच लेते हैं NO2 अपनी तरफ electron खीचता है withdraw करता है तो यह बात ध्यान दिये withdrawing है यह withdrawing में लगाईएगा EWG कहलाता है EWG कहलाता है इसे हम लोग electron withdrawing group कहते हैं जिसे EWG कहते हैं ठीक सावाश very good इसके बाद आजाईए the compound which gives the most किसी को बात करनी है क्या धोके से लग गया चलो question number next आज़े फोर्थ वाले पर the compound which gives the most stable carbocatine on dehydration dehydration पर बहुत अच्छा carbocatine कौन बनाएगा तो अगर मैं dehydration करा दू तो यहाँ पर तो possibility मुझे नहीं दिखाए ज़री चार बाले का चार बाले का यहाँ पर तो यह देखो यह carbocatine जो बनेगा यह two degree का बी option दे रहे हैं इस बाले को देख लो यह भी तो यह तो नहीं बनाएगा यह भी नहीं बनाएगा लेकिन अगर यह बनाता है तो यहाँ positive three degree का carbocatine बनेगा जो सबसे ज़्यादा इस्टेबल होगा गोपाल very good nice तो इसका मतलब है answer b लगा दिया जाए इसका b answer कर दिया जाए नहा नहा आपको समझ में आ रहा है नहा कोई दिक्कत नहीं अनुराधा अनुराधा कोई दिक्कत हो माया आपको कोई problem हो माया कुमारी आपसे बात नहीं हुई आप एक बार अग for the examination point of view ठीक है बताईगा फिफ्ट वाले का जबाब दीजिएगा कि फिफ्ट का क्या जबाब हो सकता है तो यहाँ पर मैं आपको बताने की कोसिस करूँगा most stable carvokitine यह carvokitine सबसे ज़्यादा stable वहीं पर रहेगा जहाँ पर plus i effect हमें दिखाई देगा और plus i effect मतलब plus r effect की म बात करता हूं तो plus r effect हमें यहीं पर दिखाई दे रहा है तो यह फिफ्ट का c हो जाना चाहिए प्रीती बर्मा फिफ्ट का c होगा बिटा फिफ्ट का b नहीं बी नहीं होगा फिफ्ट का c होगा is it clear चलिए next line पर आ जाते हैं यह भी बड़ा अच्छे questions हैं और question की series को भरप दो बेटा है कोसिस करो कोई बात नहीं the reaction between ethylene and bromine is an किसका example है अगर ethylene और bromine की reaction कराएं यह मालो आपने CH2 double bond आपने CH2 लिया है कारते कि आपको अच्छा feel हो रहा है हमारे साथ में कोई problem तो नहीं आ रही है यह BR हो गया अब इन दोनों को आप जोड़ दो तो यह बन जाता है CH2 BR CH2 BR सिंपल सा reaction है सिंपल सा reaction है इसको आप लोग कह सकते हो यह addition reaction कहलाती है लेकिन electrofile add होता है mechanism अगर जानने की कोसिस करोगे तो पहले BR यानि कि अगर मैं इस रास्ते आऊं तो सबसे पहले यहां CH2 CH2 और यहां पर आपका BR positive इस तरीके से add होता है फिर एक बार BR add कर आ जाता है तो यह हो जाता है इलेक्ट्रोफिलिक addition हो जाता है addition तो है लेकिन उसमें भी इलेक्ट्रोफिलिक addition कहलाता है उसके बाद आजिए which of the following which of the following statement regarding which of the following statement regarding the resonance energy of the engine is correct बताईए बताईए बहुत ही अच्छा question बहुत important question और आप लोगों को मेरे हिसाब से 7th वाले का the energy is measured of stability of the benzene एक तो यह which of the following statement regarding the resonance of the benzene is correct the energy required to break hydrogen यह नहीं गलत है the energy required to break the carbon carbon यह भी गलत है the energy is measured of the stability of the benzene energy required to convert नहीं यह होगा c option होगा बिलकुल 100% वनीज जी गोपाल और अजे प्रताप सिवानी मनू लुबना दिलीप सेवन्थ का बिटा सी होगा समर ने जवाब नहीं दिया स्प्रीती वर्मा ने भी सी ही दिया very good कारतिके आप जवाब बिलकुल नहीं दे रहे बिटा थोड़ी कोसिस करो गलत तो ही होगा गलती ही हो सक तीस से जादा कुछ नहीं होगा कारतिके जवाब दीजी बिटा इसके बाद नेक्स पर आओ मैं तो अमीद करता हूं कि आप लोग इसी तरीके से जवाब देते रहेंगा हमें भी अच्छा लगता है जब हमारे जो छोटे भाईएं जवाब देते तो बड़ा आनंद आता ह इसके बाद आएए कोशन नंबर नेक्स्ट पर आजाएए कंसीडर दा फालूइंग कार्बो कैटाएन इस पर करेक्ट और आफ सीक्वेंस इस्टेबिलिटी का बताना है तो मेरे हिसाब से इसमें सबसे ज़्यादा इस्टेबिल तो यह फिनाईली वाला हो जाएगा है यह इसका मतलब एक कंसीडर दा फालूइंग सीक्वेंस आफ इस्टेबिलिटी बताना है तो एर्थ वाले का मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा इस्टेबिल तो इसे होना चाहिए उसके बाद नंबर आना चाहिए इसका फिर आना चाहिए इसका और फिर आना चाहिए इसका अजे प्रताप आपसन सही होना चाहिए, अजे हमारे साथ अच्छा फील होता है, आपको कोई प्रावलम तो नहीं आती है, कोई दिक्कत तो नहीं आपको, आपका पडोसी हूँ, लेकिन मिला अभी तक नहीं आपसे, फिर भी आपको उम्मीद करता हूँ कि हमारे बातों से, ह फ्रीरेडीकल में स्टेब्लेटी का जो आडर होना चाहिए, वो मेरे हिसाब से बेंजाइल ऐलाईल ठीटु वन, नाइनत वाले का जवाब भी, क्या फेर एही लगा दूँ, नाइनत वाले का जवाब भी, क्या एही लगा दूँ, जी सावाश वेरी गूड बहुत सुन्दर सिवानी अन्रादा वनीस लगाईए जवाब लगाईए बहुत अच्छी प्रैक्टिस चल लगाईए देखे कितने अच्छे लोग जवाब दे रहे हैं तुम लोगों के सेलेक्शन कोई रोक नहीं सकता है बस अरते बस एक बार आप लगे रहें पूरे जिब तक एक्जाम ना हो कुछ लोगों ने अपने आपको सरंडर कर दिया है अटास हो चुके हैं और उन लोगों ने कहा दिया सरब छोड़िया एक्जाम एक्जाम होगा नहीं तो इंट्रेस्ट भी उन्हें नहीं आ रहा होगा लिकन जिनको लगता है तो वो एक्जाम में कार्तिके आपको questions सही लग रहे हैं। एक्जाम तो होना तह है, निश्चित है। और बिहार वाले तो जड़टे रहें बिलकुल मौकाय वारदात पे, क्योंकि इनका दिसंबर के फर्स्ट वीक में ही हमला हो जाना है। Which of the following is correct of the stability of phenoxide iron? Phenoxide iron की stability का correct stability कौन सी है? तो resonating structure of the benzene ring, delocalization, the pile electron of the phenoxide iron, delocalization होना चाहिए। तो 10th का जवाब मेरे हिसाब से C आना चाहिए। विल्कुल very good, Dilip Pandey, C आना चाहिए। Dilip, are you feeling better? पहले से आप ठीक महसूस कर रहे हैं अपने आपको, डेंग उसे परपेडित हुए थे आप Which of the following is not a Lewis base? इसमें कौन सा Lewis base नहीं है? तो A जो है, वो Lewis acid है, Lewis base नहीं है A Lewis acid है, Lewis base नहीं है Arrange the following nucleophiles in the order of their nucleophilic strength यही question बहुत बार बच्चे ग्रुप में डालते हैं तो 12 जबाब मैं आपको बताना चाहूँगा कि Arrange the following बिद्ध को यह OCS 3 हमेशा अगर मैं आपको देखने की कोसिस करता हूँ तो यहां पर order जो होना चाहिए, वो क्या होना चाहिए? कुछ किताबें जो हैं, वो बताती है जरब बारे बाले पर नजर दोडाईए, बारे बाले पर नजर दोडाईए क्या होगा बारे बाले का आंसर दीजी बारे बाले का A होना चाहिए, बिलकुल accurate A ही होना चाहिए, और अगर यहां से मैं देखता हूँ लेकिन आपको एक चीज बताने की कोसिस करूँगा यह इदर आएगा A यह जदान अैसिटेट आएग जदान नहीं हो सकता है बिलकुल 100% देखो यह तो गलत है, यह मैं आपको बताऊं यह चीज जदान नहीं हो सकती है तो इसलिए यह तो गलत हो गया, इदर होता तो मैं मान लेता है एक बार को, C ही है आंसर तो C ही है लेकिन समझना पड़ेगा कैसे देखो कुछ किताबें ये कह देती है मैं बताता हूँ दीख्षा ऐसा क्यों कह रही है क्योंकि मैं आपको बताने की कोसिस ये करूँगा कि कुछ किताबें ये कहती है कि OCH3 जो है वो सपोर्टिंग गुरूप है इसलिए इसको ज़्यादा होना चाहिए कोई बात ने आंसर तो C है बिटा ये तो कंफर्म है लेकिन अब इस आंसर को भी मैं कंफर्म कर देता हूँ वो मैं आपको बताने की पूरी कोसिस कर रहा हूँ तो प्लीज थोड़ा सा आप सहयोग करिए थोड़ा साथ रहिए मैं आपको बार में का जवाब सटीक दूँगा कि आखिरकार ऐसा क्यों है चलो ठीक है बारे का सी है अब समझ ये क्यों मिटाता हूँ इससे सब देखो बारे का जवाब ये है कि अगर मैं CS3 गुरूप को देखता हूँ तेरा समझ ना बात को कोई बात नहीं बस बस हो गया हो गया ठीक है मैं समझ रहा हूँ अगर मैं इसमें OCS3 गुरूप से समझने की कोसिस करता हूँ और OH से समझने की कोशिश करता हूँ तो OH इसलिए ज़ाधा भी लिया है कि OH को अगर मैं देखता हूँ तो यह क्या करते हैं इलक्टरॉन की एफिसेंसी यहाँ पर जादा है जबकि अगर इस वाले ओ को देखता हूँ तो इलक्टरॉन की डेंसिटी यह बढ़ाते तो है अच् यह इनका मानना है इसी लिए यह दीख्षा OH को पहले ले आते हैं और OCS3 को बाद मिलाते हैं जबकि acetate iron को आप note करके देखो acetate iron को note करो यह है acetate iron acetate iron में resonance की बजह से resonance भी संभव है यहां पर resonance possible हो सकती दोनों के बीच में तो इसकी stability जो है थोड़ी सी घट जाती है acetate iron की और जबकि phenoxide iron में यह फट से यह जो negative charge है यह ring के अंदर चला जाता है delocalize हो जाता है यहां delocalize होने की संभावना थोड़ी कम है और यहां पर delocalize होने की संभावना जाधा दिखाईजे रही है देखो summer hydrogen bond से मेरे राय में मत देखो लेकिन अगर आप यह कहो कि water जो होता है h2 हाँ मैं आपको यह भी बताने की कोसिस कर रहा हूं कि दीक्षा जहां resonance होता है वो ज़्यादा इस्टेबल होता यह आपने दीक्षा लिखा हुआ है तो अब आपको एक चीज बता देता हूं निउक्लियोफाईल की बात हो रही है निउक्लियोफाईल का मतलब होता है दीक्षा समझो निउक्लियोफाईल का मतलब होता है कि negative charge उसके उपर रुका रहे है और negative charge यह तभी ही बेटर होगा, सी ही बेटर, इसी लिए मैंने इसको सी बोला है, ठीक है, जबकि कुछ किताबें OCS3 को इधर ले आती हैं, इस साइड में ले आती हैं, इस साइड में, तो उन पे अभी आप परिसान ना हो, इसमें option भी नहीं दिया है, और इस पर एक काम मैं और करूँगा, कि इस पे करीब 15 कोश्चन बनाऊंगा, दीक्षाथ तुमारे लिए मैंने सोचा है, तुमारे के मतलब सभी के लिए सोचा है, कल जब आप कोश्चन डिसकसन कर रहे थे गुरूप के अंदर, तो मैंने जो नोटिस किया, वो ये नोटिस किया कि इस टाइप के कोश्चन गलत हो रहे थे, गलती जादा हो रही थी आप लोगों से, इसलिए मैं सोच रहा हूँ, इसी कटागरी के 10-15 कोश्चन बनाऊं और आपको वाटसेप करूँ, फिर उनके जवाब देखू, फिर उनको डिसकसन कर दूँ, जिससे की आपका ये कन्फूजन खतम हो जाए, कि न नुकलोफलिसिटी ओर्डर पर 15-20 कोश्चन बनाकर के आपकी मैं बिलकुल परफेक्ट कर दूँ, इसमें गलती होने के चांस घाटा देता हूँ, ये मेरा वादा है तुमसे, ठीक है, चलिए, ये अब आपको मुझे याद दिलाना पड़ेगा कल, मैसेज करके परसनल, कि स आप ने एक नुकलोफलिसिटी बस इतना लिद्रासर नुकलोफलिसिटी पर कोश्चन करा दीजिएगा, बस मुझे याद आजाएगा, क्यों आप जानी रहें, कि दिन भर जो है वो एकदम भौकते भौकते, यहां भौकना, इस्कूल में भौकना, यह भौकना, वो भौकन पागल हो जाते हैं, विच अप दा फालूइंग इसटेबल कारबुनियम आयन, इसमें कौन सा कारबुनियम आयन जो है, वो इस्टेबल है, तो अब आपको भाई, यहां मुझे बताने के जो होता नहीं है, डी वाला, थरटीन का आपसन जो है, वो डी ही होगा, डाइपिना और बाकी तो सब हैं यहां जुजूर 14 पर आईए 14 बाले पर आईए विच अब दा फालोइंग और रिगार्डिंग दर रिलेटिव इस्टेबिलिटी अब दर फ्री रेडिकल्स इस करेक्ट दिलीप पांडे मैंने आपके लिए यूट्यूब पर वीडियो अपलोड कर दी है और उसकी पीडियफ आपके इसी एप पर भी डाल दी है साहिद दिलीप जी आपको मिल गई होगी फ्री रेडिकल का ओडर आपका भी है लगा लीजे 321 होता है दिलीप पांडे आपने कहा था मैंने आपकी बात को पूरा किया है बहुत ही इंपर्टन क्वेरी इंपर्टन बिहार PGT में समझ लो ये रखा हुआ है लिख लो आज ही ना आए तो 100% आप मेरे पासाना 2023 में जो PGT exam होने है जा रहा है उसमें ये आएगा मेरा वादा है आपसे 100% ठीक है तो 15 वाले का कह रहा है dipole among the following highest dipole moment किसका होना चाहिए तो जवाब गोपाल जी ने दे दिया है C, बिल्कुल ठीक dipole moment के बारे में बताये न सर चलो dipole moment क्या होता है मैं आपको बताने की कोशिस करता हूँ देखो ये मैंने hydrogen लिया और ये chlorine लिया इस chlorine की tendency अपनी तरफ electron खीचने की तो partial negative आ जाता है partial positive आ जाता है ठीक है बिल्कुल 100% ठीक जी partial negative, partial positive आ जाता है तो इनके बीच एक polar character अब इसके उपर मालो charge Q था प्लस का इसके उपर minus Q था तो dipole moment is equal to क्या होता है charge into the distance between the charges दोनों charge के बीच की distance d है तो d से multiply कर दो माया तो इसका मतलब है dipole moment is defined as the product of charge and the distance between them अगर dipole moment की value 0 आ जाती है तो molecule non polar होता है जबकि अगर dipole moment की value 0 नहीं होती है तो molecule polar हो जाता है ठीक है और polar non polar का character ये एक vector quantity है और इसको हम लोग इससे represent करते हैं एक बात अगर हम लोग general structure से discussion करने की कोसिस करें कि कौन polar होगा कौन non polar तो ऐसे देखा करो जैसे CO2 molecule है ये अपनी तरफ electron खेच रहा है ये अपनी तरफ खेच रहा है net force cancel हो जा रहा है 0 आ जा रहा है dipole moment इसी तरीके से अगर माँ अब सुन लो बिटा प्रीती दिख्शा सुन लो आगे छटे सोले पना भागो इनकी तमन्ना पूरी कर दूमे अब जैसे कि मान लीजे ये CHCL3 था तो CHCL3 में क्या condition है वो समझने की कोसिस करो बिटा देखो ये CL अपनी तरफ electron खेच रहा है ये अपनी तरफ खेच रहा है इसने कैंसिल कर दिया लेकिन इस क्लोरीन ने खेचा hydrogen में खेच लो तो एक साइड में force गया जब बन साइड force लगा तो मतलब इसके अंदर polar character ज़्याधा आ जाएगा जबकि इसकी electronegativity कम होती है इनकी ये ये आटोमेटिकली cancel out हो जाएंगे ये मानलो CL लिखा ये मैंने CL लिखा ये CL तो एक CL दूसरे CL के force को cancel out कर रहा है तो यहां तो संभावने ही नहीं है तो dipole moment T zero हो गया and so on अब तो साइड समझ में आ गया होगा चलिए ठीक CH4 में उल्टा लग जाता है ये मैंने पूरा आपको समझाने की कोशिस की है अब आप समझ लेजिए इसके बाद आईए 16 बाले कोश्चन पर बताओ कार्थिके 16 बाले कोश्चन यार कार्थिके जवाब नहीं देते है थोड़ा बहुत जवाब दिया करो which of the following is the strongest base इसमें strongest base कौन सा है तो strongest base वो होगा जो हमारा लपू हमें देता है लपू सी तो सकल है सुना था इस statement खूप चला था बोलनों जा मैं आप है नहीं ऐसे करके बोला था नहीं तो इसमें बिचारा ये कौन है जिसके उपर ये loan pair जो है easily तो easily available तो इसी लपू को कर सकते हैं ना हम लोग तो या इसका मतलब हुआ कि ये हो जाएगा हमारा loan pair और यही ज़्यादा basic होगा strongest base यही होगा ठीक चलो ठीक loan pair very good availability है बाकिसम में delocalize हो जा रहा है delocalize हो जा रहा है बिलकु localize loan pair आरे वास्षिवानी तुमने दिल जीत लिया मेरा बहुत सुन्दर जवाब दिया due to the due to the resonance of an unpaid electron free radicals are क्या होते हैं free radicals अगर आप बताएंगे तो chemically reactive होते हैं highly reactive होते हैं highly reactive होते हैं यह बात आप जान दो ठीक है which of the following pka value represent the strongest भाई जिसकी more pka more pka तो इसका मतलब हो जाता है less acidic less acidic इस बात को भी ध्यान देना है तो which of the following pka value represent the strongest acid तो strongest acid होगा तो उसकी जो pka value होगी वो कैसी होगी more होनी चाहिए more और more का मतलब हो गया कि यहाँ पर यह सबसे कम value यही है D देख्शा बटिया काहे हस रही हो भाई तुम्हें बहुत तेज हसी आई मैंने ऐसी कौन सी बात बोल दी कि तुम्हें हसी आगई which is most stable carbocatine which is most stable carbocatine less मतलब less pka होनी चाहिए less pka more acidic less pka more acidic 19 वाले का देखिए most stable तो यही होगा न tri-phenyl-methyl-carbocatine ठीक 20 वाले पे आईए अच्छा ठीक है 20 वाले पे आईए among the following the strongest nucleophile फिर वही समस्या आ गई 20 वाले का जबाब दीजिए 20 वाला तो 20 वाले को मेरे राय में छोड़ी दीजिए फिलाल strongest nucleophile जहाँ availability loan pair की ज़्यादा है वो यही है availability loan pair की ज़्यादा है वो यही है मैं फिलाल इसको समझाऊँगा दो question तो यही मिल जाएंगी मुझे ठीक है which of the following react slower which of the following compound react slower than benzene in the electrophilic bromination कौन जो है 20 का C नहीं होगा 20 का C नहीं होगा होगा तो D ही ये निश्चित है 20 का D ही होगा माया C नहीं होगा चेक कर ये मैं बताता हूँ आपको यहाँ पर एक समस्या ये है न इस तरीके से जो आपने बनाया हुआ है वो मैं आपको बताने की कोसिस करूँगा ये N-C है न N-C-H-2 ऐसे करके है न तो ये ऐसा कर लो बना के structure दिखा देता हूँ बना करके दिखा देता हूँ यहाँ पर मैं लिख देता हूँ CH2 N-C CN है सौरी CH2 CN है मुझे उल्टा दिखाई दे रहा CH2 CN है मैं गलत पढ़ गया उसे CH2 CN है देखो बटा ISO नहीं है ISO नहीं है ये CH2 CN है इसलिए मैं भी उल्टा ही ISO ही पढ़ गया जब कि ये साइनाइड है ये इधर से नेगेटिव है ये ऐसे लिखा गया है उल्टा लिखा गया है डराने के लिए ये NC नहीं है साइनाइड है आप ध्यान दो इसे साइनाइड है समर ध्यान दीजे इसलिए इसका अंदर अच्छा नुकलियो फाइल का करेक्टर होगा ये उल्टा आप पढ़ी रहे हैं इसको ध्यान दीजे वाद 21 पे आजाईए 21 पे आओ 21 बाले पे आईए विच अब दा फालोइंग कंपाउंड रियक्ट स्लोवर देन दा बेंजीन इन इलेक्ट्रोफिलिक ब्रोमिनेशन 21 बाले पे आईए तो जहां पर इलक्ट्रोन बिड्राइंग ग्रूप लगा होगा वही ऐसी कंडिशन क्रिएट करेगा विच अब दा फालोइंग इस दा मोस्ट रियक्ट्रोफिलिक सब्स्टिटूशन रियक्ट्शन बताइए विच अब दा फालोइंग इस रियक्टिव एलेक्ट्रोफिलिक सब्सिट्यूशन 21 हो गया 22 वाला बताईए नूक्लियोफिलिक सब्सिट्यूशन 22 वाले का D होगा ठीक है बिलकुल 100% 22 वाले का भी D ही होगा Stable Carbocatine कहां बनेगा यहीं बन पाएगा न Stable Carbocatine यहीं पर बनेगा न यहां लिख देना आंसर समझने के लिए More Stable Carbocatine More Stable Carbocatine ठीक है More Stable Carbocatine बना पाओगे नहीं बना पाओगे Allyl Carbocatine बनेगा न Allyl Carbocatine बनेगा देखो बिटा यह सीधा करके लिख लो ना परेसान होने की बात नहीं यह सीधा करके लिख लो यह है ना यहां पर Positive आ गया और यह हटा दो यह हटा दो तो यही तो हिस्सा हुआ Allyl Carbocatine आया ना माया देखो बिटा Allyl Carbocatine यही केमिस्टरी के जल्वा है देखता कुछ और है होता कुछ और है बहुत गहरी केमिस्टरी है इसके अंदर केमिस्टरी है बड़ी बेवफारात में याद की सुभेरे सफा स्कूल पहुँचे तो टीचर खफा मारसीड देखी तो नंबर सफा घर पह आये तो मम्मी पापा खफा बड़ा खतर प्राग मामला है तेश में पह आये 23rd पह आये Very good The correct increasing order of the reactivity of halide for SN1 reaction The correct increasing order of the reactivity of halide for SN1 reaction बोलिए बहुत सुन्दर देख्षा वारे गुडिया जिसकी समझ में नाये मिस्ट्री वही है केमिस्ट्री बहुत केमिस्ट्री है एक मिस्ट्री दुई मिस्ट्री चलो देखो 23rd का A बिल्कुल सही जवाब 60 चोट मारी है 23rd पर Stability of Carbocatine देख लो ये आपको सबसे ज़्यादा उससे कम आपको ये मिल जाएगा उससे कम आपको पही आपका हो गया Bengyal फिर Allyl 2 डिगरी होगी और फिर 1 डिगरी होगी है तो ये ही आंसर एक्जेक्ट होगा Very good सावाश मैं रजगुलो जवाब ऐसी देते रहो Which of the following is a Lewis Acid इसमें कौन सा Lewis Acid है Phenyl, Vinyl, Allyl, Alkyl अरे वारे गुरिया Which of the following is a Lewis Acid A होगा कोई हाथ मार के भाग जाता है हाँ बिटा देक्ष्या बताओ कि ये question जदा आता है ये कम आता है अगर मैं गलत हो तो बताओ अगर सही हो तो बताओ The correct order of the ease of the dehydration ये हर competition में आता है हर competition में आता है Carbocatine की stability के according से explain कर लो bitter है है न सबसे मतलब है कि सबसे ज़्यादा ये वाला होगा ये वाला ये B होगा B option होगा भाई the correct order of the ease of the dehydration अगर आप explain करने कोसिस करोगे तो stability of carbocatine को देख लो ज़्यादा stable बनाएगा ये उससे कम हो जाएगा ये आपका क्या हो गया ये सबसे कम हो गया ये वाला सबसे कम stable हो जाए कार्थी के वेरी गुड़ ये question J में NEET में और क्या कहते है आपका PGT में नवूदे वाले PGT में जितने भी एक्जाम में लगवक सम्में सम्में आता है B ही option होगा ये question खूब आता है चलिए 32 का B हो गया चीक है यहिए कि 2, 1, 0 33 पे आओ which among the following statements are true which among the following statements are true with respect to electronic displacement in covalent bond तो 33 वाले का जवाब कौन देगा दीजिए कोई लोग 33 वाले का जवाब दीजिए 33 वाले का which among the following statements are true with respect to electronic displacement in a covalent bond तो inductive effect जो होता है वो operates through the sigma bond यही मेरे हिसाब सही है यही statement true माना जा रहा है यहाँ पर चलिए आगे बढ़ लीजिए उसके बाद है next question अच्छा नीचे और भी पांचों statement है तो रुख जा रुख जा रुख जा रुख जा रुख जा बटा आंसर नीचे हैं आंसर नीचे हैं मैंने उपर ही देख लिया किवर 33 वाले को दुबारा देखिए 33 वाले को दुबारा देखिए यह भी सही है resonance effect operate between sigma तो यानि कि 2 और 3 सही होगा फिर ये सही हो जाएगा नहीं 2 और 3 देखो which among the following statements are true with respect to the electronic displacement तो resonance भी तो होता है through the sigma bond क्या गलत है ये ये होगा चेक करो जाएगा 33 चेक करो मुझे confusion है 33 में 33 चेक करिए 34 पर मत जाएए भी 34 पर मत जाएए 33 चेक करिए 3 और 4 होना चाहिए मुझे लग रहा है देखो एक तो statement ये बिलकुल सही है ये वाला तो बिलकुल सही है और resonance effect जो होता है वो पाई बॉन्ड इन्वाल्व करता है resonance effect ये वाला देखो resonance effect ये वाला सही है कौन सा सही 33 बताईए आप यहाँ पर मुझे थोड़ा सा doubt है इसलिए मैं रुका हुआ हूँ C सही है 23 कौन सा है बताओ C कर दूँ हाँ ठीक तो यानि C को final कर दूँ चलो आप लोग बताना मुझे इस पर doubt है और आप लोग मुझे बताओगे कि सर ये वाला जबाब 3-4 सही है या की 3 आप मुझे whatsapp करके message बताओगे क्यों अभी इसके समय खराब नहीं करूँगा चलो उसके बाद आजाओ कोई बात नहीं मैंने दोनों मुझे भी इही लग रहा है लेकिन मुझे doubt है भी थोड़ा सा इही है बिल्कुल 100% इही है मुझे भी लग रहा है लेकिन थोड़ा सा doubt लगा मुझे इसलिए बोल रहा हूँ हालागी 3-4 मैंने टिक कर रखे हैं तीन और चार मैंने टिक कर रखे हैं इस पर चलो कोई बात नहीं इन विच चलो ठीक इन विच एलकाइल हैलाइड SN2 मेकेनिजम तो SN2 मेकेनिजम तो प्राइमरी में होती है तो 34 बाले को क्या करो इसमें लगाऊं की इसमें लगाऊं ए लगाऊं चलो ठीक इसके बाद आजाईए ए लगाईए बिलकुल एक्कुरेटसी के साथ चलना हैं लोग SN1 में 3 डिग्री हो जाएगा अच्छा आडर लगाना है तो 35 बाले का चलो देख लेते हैं SN1 पे आडर आगे दिये होंगे देख लो समझ लो बिटा ये 3 डिग्री का है ये आपका डाई फिनाईल ब्रोमाइड दिया हो मिथाईल ब्रोमाइड ये दिया है तो इसका मतलब यहीं पर आडर लगा लो फिर आगे मिलान कर लेंगे आडर लगाओ फिर मिलान करेंगे सबसे ज़्यादा कौन सा होगा मेरे इसाब से ये होगा फिर ये होगा यह नहीं 2, 3 और 1, 4 2, 3, 1, 4 चलो मिलाते हैं 35 का 2, 3, 1, 4 चली चेक कर ये 3, 2, 1, 4 अच्छा मनू 3, 2, 1, 4 यानि कि E option होगा 3, 2, 1, 4 अच्छा एक और 5 भी दिया है न 4 और 5 ठीक है बटा मनू यू आर हंडेट लुबना 3, 1, 2, 4, 5 नहीं 3, 2, 1 होगा वो तो सही है यही E option होगा इसमें E ठीक है E ही होगा बिल्कुल सही है 3, 2, 1, 4, 5 ठीक, एक्यूरेट है इसमें बहुत डाउट नहीं कोई दिक्षारानी किजाए स्वाती महरानी किजाए जी 36 बता बच्छा 36 बाला बताओ The hydrolysis of the 2-bromo-3-methyl-butane by SN1 SN1 is given by 2-bromo-3-methyl 36 का जबाब 2 दे रहे हो इसका मतलब है इसमें 2-degree carbo-caten बनेगा फिर हीड्राइड सिफ्ट हो जाएगी है ना करके दिखा दूँ क्या करूँ चलो करके दिखा देता हूँ SN by SN1 तो यहाँ पर हो गया 2-bromo-3-methyl-butane हो गया इसमें क्योच डाल दीजिए यह बाला कर्वो-caten पहले शूट जाएगा तो CS3, CH, positive, CH यहाँ पर CH3, अच्छा मिथाइल है सुरी CS3 और इसके बाद हाइड्राइड सिफ्ट करा दो जब हाइड्राइड सिफ्ट कराओगे तो इसका मतलब हुआ कर्वो-caten बन जाएगा CS3, CH2, C, positive और यहाँ CS3 और यहाँ CS3 इसके बाद OH-negative जोड़ दो ठीक है सही है तो इसका आंसर भी ही आएगा यही बनेगा इसमें वोच जोड़ोगे तो CS3, CH2, C यहाँ पर OH आ जाएगा यहाँ पर आपका CH3 आ जाएगा, यहाँ CS3 आंसर इसमें आ जाएगा आपका 2-methyl-butane-2-ol, B आएगा विच वन अब दा फालूइंग कार्ब-A9 इसमें सबसे स्टेबल कार्बोकाट है, लिस्टेबल कौन है, सबसे कम कौन है सबसे कम कौन कौन है, लिस्टेबल ना, यह तो मौर इस्टेबल में चला गया भाई मौर इस्टेबल में चला गया, लिस्ट बताईए, लिस्ट यह होगा, यह ठीक, यह ही होगा, यह सबसे ज़दा स्टेबल हो जाता है, सबसे कम यह होता है यह ज़्यादा हो जाता है, यह सी बाला टर्सरी ब्यूटाइल कौराइड परफेक्टली अंडरगो हैड्रोलिसस तो यह SN1 मेकेनिजम के द्वारा जाता है, यह तो आप जानती ही हूँ, SN1 मेकेनिजम के द्वारा जानता है यह होमोलिटिक फिजन अगर बने होगा, तो फ्री डेडिकल ही बनेंगे तक 39 बला बताओ होमोलिटिक फिजन होगा तो फ्री रेडिकल ही बनेगा ना एक फ्री रेडिकल ही बनेगा यह यह बनेगा इसमें कितने हैं बताओ जल्दी 40 बाले में बताओ तो 1, 2, 3, 4 यह हो गए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे हो जाएंगे छे आएगा, सी ठीक, सी आएगा, छे आजाएंगे विच अब दे फालूइंग आयन इसमें सबसे इस्टेबल कौन सा है तो यही सी, 41 का यह हो जाएगा 3 डिगरी है मोस्ट इस्टेबल कार्बो कैटाइन इसमें कौन सा है 3 डिगरी होगा 42 का D हो गया कर डालो, सब कोश्चन खतम करो इसे CT ही डिली करवाउंग और्गनिक की फुल और्गनिक करवा दुआ इसमें सबसे जदा इस्टेबल कार्बो कार्ब एनाइन कौन सा है जी बताइए प्थाल कार्ब एनाइन सबसे जदा इस्टेबल है ठीक Electromeric effect जो होता है वो कहां से आता है तो Electromeric effect comes into plate demand of the attacking reagent जब attacking reagent आता है तब ही Electromeric बाता है इसको मैंने बड़ा focus करके बताया था अगर आपको याद है In Carbocatine the carbon atom bearing a positive charge तो SP2 havidized होता है D option होगा यहाँ पर Nitration of the benzene is किस तरीके का Electrophilic substitution reaction में आता है Which of the following alkyl halide is hydrolyzed by S1 mechanism तो S1 mechanism के थूँ D वाला होता है चलिए आप बताते रहिए आपने कहा थोड़ा सर जल्दी कर दो तो मैंने जल्दी कर दिया उसके बाद इस पे आजा 48 पे Bromination of the methane in the presence of sunlight तो वो free radical mechanism के थूँ चलती है Free radical mechanism के थूँ चलती है इस जो reaction दे रखी है The terminating step is इसमें termination कहा हो रहा है तो मेरे हिसाब से termination वाली step जो है वो fourth होनी चाहिए Termination वाली यह होनी चाहिए और यह यहां दिया है D वाले option में यह दिया है D वाले option में Anti-Marconic of addition is not observed in Anti-Marconic of addition कहां observe नहीं किया जा सकता है But to in में नहीं किया जा सकता है यह symmetrical है तो कि यह सब symmetrical है उसके बाद 51 पर आई यह 51 पर आई यह 51 कह रहा है कि यह reaction दे रखी है यह actual में addition reaction मेरे हिसाफ से यह reaction न्यूक्लिव आपने देखा होगा यह कारवणायल कंपॉंड में addition reaction में पढ़ा जाता है बनीश जी कुछ समझ में आ रही बात चली यह ultra solve कर लेते हैं 60 से solve कर लेते हैं 60 से solve कर लेते हैं Among the following the correct order of basicity तो जिसका acid strong होगा acid a character मतलब इसका पहले हम conjugate acid देखें क्या होगा इसका conjugate R-C-W-H होगा यह conjugate acid होगा यह सबसे ज्यादा होगा उसके बाद water आएगा और water के बाद alcohol आजाता है और alcohol के बाद ammonia आजाता है तो conjugate acid जिसका strong होगा उसका conjugate base भी strong होगा लो उसका conjugate base weak होगा उसका conjugate base B होगा तो सबसे ज़्यादा होना चाहिए मेरे हिसाब से 60 बाले का पूछा है the basic order तो basic order मेरे हिसाब से A आना चाहिए A B आएगा NH3 neutral का इससे सबसे कमजोर हो गया conjugate इसका acid strong है तो conjugate base weak होगा ना यही तो order आएगा देख्छा सही तो है ना conjugate acid strong है तो इसका conjugate weak base आएगा तो यही order आजाएगा चेक करो एक बार water बाद में नहीं आएगा water is more acidic than alcohol water is more acidic than alcohol यह जानो ध्यान से water का acidic character alcohol से ज़्यादा होता है क्योंकि alcohol में plus I effect होता है यह बात आप दिमाग में डाल लीजी है चलिए बी ही ठीक है उसके बाद आजिए इस एक 59 पे आईए इन दर रियक्शन फीनॉल इस ट्रीटिड भी दैक्वस जी तो सबको पता है बाई 59 बाला मुझे लगता है कि यह कार्वीन बनता है यह कार्वीन बनता है रिमर टीमन लीक्शन भी है यह रिमर टीमन है ना चलिए 58 विच अब दा फालॉइंग कंटेंड थी पेर्स अब दा इलेक्टरॉन किसमें तीन पेर इलेक्टरॉन होते हैं तो तीन पेर मेरे हिसाब से कार्वो कार्व आनाइन में हो जाते हैं क्या यह कार्बोकायटाइन में हो जाते हैं तीन पिर कार्बोकायटाइन में लग रहा है मुझे है तो एक पिर दो पिर तीन हाँ ये ही आएगा ये आएगा which is the strongest acid among the following कौन सा इसमेíamos strongest acid है D 57 बाले का जवाब दीजिए 57 का D दे रहे न 57 का D बिलकुल सही है ची सही accurate है वैलू देखिए कम ज़्यादा बागे कुछ नहीं देखना है चलिए 56 बाले पर आईए इन दा फ्रीडल क्राफ्ट रेक्शन दा इलेक्ट्रो फाइल इस यही होगा B 55 बाले देखिए 55 बाले कोश्चन देखिए तो सबसे ज़्यादा एसिडिक तो मेरे इसाब से यह होना चाहिए यह नमबर वन बाला वन केबल एक दो में दे रखा है तो यह तो A होगा यह D होगा 55 बाले को देखो यह A होगा यह D होगा तो मेरे इसाब से फॉर्ष चेक कर लो फॉर्ष वला कम होता तो D ही your option होगा D, नहीं D होगा देखो यह वाला सबसे थर्ड वाला है यहाँ पर alkyl group इतना बड़ा लगा है यहाँ पर cable इतना लगा है तो थर्ड वाला यहाँ आ जाएगा सबसे कम जोर अच्छा question है ना थोड़ा से time consuming है और कुछ नहीं 54 वाले पर आईए कार्बो कैटाइन की का decreasing order कौन सा है तो कार्बो कैटाइन सबसे ज़्यादा stable tertiary secondary primary तो 54 वाले को देखो B होगा primary secondary tertiary कार्बो कैटाइन का stability का order सबसे कम stable है यह तो गलत दिया which one of the following is the correct order of the decreasing stability carb anion है सोरी तो यही होगा कार्ब anion है यह कार्ब anion है हम इसे कार्बो कैटाइन पढ़ रहे थे भी कार्बो कैटाइन नहीं कार्ब anion है बिटा 53 देखो heterolytic fission of a covalent bond can form क्या बनाता है heterolytic fission कार्बो कैटाइन और कार्ब anion बनाते है 53 कब भी 52 methyl chloride reacts with the solution of NaOH the mechanism कौन सी mechanism जाएगी methyl chloride react भी तो SN2 mechanism जाएगी 52 का बताइए SN2 जाएगी SN2 यहाँ SN2 कर लो भी लगा दो ठीक है SN2 ही होगी चलो इतने question मैंने आपको करा दिये हैं अब फिर अब organic के question ही चलेंगे next series में